तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विमल उमराव। इस समय सुबह का टाइम है और अभी हाल ही में मैंने बकरियों की चारा पानी सानी इस तरह से किया हुआ है, इसी वजह से इस तरह से पसीने से भीगा हुआ हूँ। सारे जो बच्चे हैं वो चारा खा रहे हैं, उधर बकरियां चारा खा रही हैं। लेकिन आज का जो टॉपिक है बकरियों पे कि जब भी हम सुबह चारा पानी सानी करते हैं तो कैसे पहचानेंगे कौन सी बकरी बीमार है, क्या उसका इलाज करना है। सबसे पहली चीज़ होती है बाड़े में सुबह बकरियों की पहचान करना कि कौन सी बीमार है, कौन सा चारा नहीं खा रहा है। तो सबसे ज़्यादा पहचानने का यही तरीका होता है कि कौन सी बकरी चारा नहीं खा रही। तो देखो सुबह का टाइम है, मैंने सारा बंदोबस्त कर दिया है चारे पानी का और अब मैं डायग्नोस कर रहा हूँ कि कौन सी बकरी बीमार है। देखिए कल परसों दो तीन दिन से खूब बारिश हुई है और जब बारिश होती है तो अक्सर बकरियों में जुकाम, सर्दी, खांसी आम सी बात है, लग जाती है। तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। यदि बकरियों को खांसी आ रही है, बरसात का मौसम है, बारिश हुई है, अगले दिन से थोड़ा सा हल्का फुल्का सर्दी, जुकाम, खांसी इस तरह से देखने को मिलती है तो कोई इशू नहीं है। बस आपका बकरी जो है चारा खाना चाहिए। यदि चारा खा रहा है तो कोई इशू नहीं है। लेकिन वहीं पे मैं देख रहा हूँ एक मेमना जो है चारा नहीं खा रहा है। मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं सारे चारा जो है बहुत ज़ोरदारी से खा रहे हैं, ये भी खा रहे हैं, ये भी खा रहे हैं और एक मेमना ये देखिए इस तरह से खड़ा हुआ है जो चारा नहीं खा रहा है, बाकी सब इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। तो अब हमको इसको डायग्नोस करना होगा कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है, ये चारा क्यों नहीं खा रहा है। तो सबसे पहली चीज़ ये होती है कि यदि आपके पास बकरियां हैं, दो चार पाँच दस भी हैं, यहाँ तक कि एक बकरी भी है, तो आपके पास थर्मामीटर होना चाहिए। यदि आप स्वयं इलाज करना चाहते हैं, उसके बारे में सीखना चाहते हैं, तो थर्मामीटर आपके पास होना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसका टेम्परेचर लेंगे, कहीं इसको बुखार तो नहीं है। टेम्परेचर लेने के बाद हम टेम्परेचर ले लेंगे। यदि इसका टेम्परेचर नॉर्मल आता है तो फिर हम इसको डायग्नोस करेंगे कि इसके पेट में कोई समस्या तो नहीं है। चूँकि बकरी बकरा चारा तभी नहीं खाता है जब उसके पेट में समस्या होती है या तो बुखार होता है। हट, चारा न गिराओ। तो जब हम डायग्नोस करेंगे कि इसके पेट में समस्या तो नहीं है, यदि पेट में समस्या निकलती है तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि देखना हिला के पानी तो नहीं बोल रहा है। पानी नहीं बोल रहा है तो उसको ये देखना है कि गैस वगैरह तो नहीं बनी हुई है। यदि गैस भी नहीं बनी है, पानी भी नहीं बोल रहा, तो प्राथमिक उपचार में सबसे पहले आप खाने का सोडा देंगे, थोड़ा सा काला नमक देंगे, और यदि आपके पास कोई भी आफरे की दवा रखी हुई है तो आप उसको सबसे पहले आफरे की दवा भी देंगे।
इतना आपको करना है। इतना करने के बाद ही आपको देखने को मिल जाएगा, रिजल्ट अच्छा मिलेगा। क्योंकि कई बार मेमनों में क्या होता है, अपच की समस्या हो जाती है। अपच की समस्या की वजह से भी मेमना चारा नहीं खाता। यदि शाम को ज़्यादा चारा खा लिया या शाम को दाना ज़्यादा खा लिया तो इस तरह की समस्याएं आम हैं। तो जो सोडा है, खाने वाला सोडा है, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। जो आफरे की दवाएं हैं, जो भी पेट से रिलेटेड हैं दवाएं, अच्छा काम करती हैं। एक चीज़ और प्रमुख देखना होता है कि बकरा कहीं लंबा तो नहीं हो रहा। तो जैसा मैंने इसको डायग्नोस किया है, ये बकरा कहीं भी लंबा नहीं हो रहा, चुपचाप गुमसुम जो है खड़ा हुआ है। तो बाकी बकरा हमारा जो है फुली एक्टिव है। इसके बाद बकरियों को भी देख लेना है आपको, बकरियां देखनी है चारा खा रही हैं सबकी नहीं खा रही हैं। सबसे पहले सुबह का यही नियम होता है, यदि आप बकरी फार्म करते हैं तो सबसे पहले चारा खाते समय आपको बकरी को डायग्नोस करना है कि कौन सी बकरी चारा नहीं खा रही है। यदि ये डायग्नोस करना सीख लिया तो आप तुरंत समझ जाएंगे कौन सी बकरी को बीमार है। और शुरुआती स्टेज में यदि आप समझ गए और शुरुआत में ही आपने ट्रीटमेंट कर दिया तो बकरी जो है और अधिक बीमार नहीं होती है, शुरू में ही सही हो जाती है। तो कल खूब बारिश हुई है, बारिश की वजह से सबको खांसी इस तरह से आ रहा है। यह लहसुन और सरसों के तेल का मैं इनको फार्मूला दूंगा, जैसे ही सारे जो है सही हो जाएंगे। एक दिन में थोड़ा सा अजवाइन, लहसुन और सरसों का तेल गर्म करके दे देना है, बिल्कुल फिट। तो बकरा देखिए एक्टिव है फुली, बस इसके पेट में थोड़ी बहुत समस्या है गैस से रिलेटेड, अपच से रिलेटेड। चूँकि दाना वगैरह मैं शाम को देता हूँ तो हो सकता है इसने दाना अधिक खा लिया हो। तो ये इतना इलाज करूँगा, इसके बाद ये सही हो जाएगा। और आप लोगों को भी यही करना। देखिए झगड़ रहा है तो किस तरह से मारने की कोशिश कर रहा है, मतलब इसकी बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है, थोड़ी बहुत समस्या है। और ये थोड़ी बहुत समस्या ही बड़ी समस्या बन सकती है यदि आपने ये जो ट्रीटमेंट बताया गया नहीं किया तो। और अधिक जानकारी के लिए यदि आप लोगों को कुछ सीखना है, मेडिसिन से रिलेटेड थोड़ा बहुत प्राथमिक उपचार सीखना है, आप डॉक्टर तो नहीं बन सकते हैं क्योंकि उसकी तो पढ़ाई होती है, बाकी यदि प्राथमिक उपचार आप सीख लेते हैं, ग्रुप वगैरह में जुड़ जाते हैं, तो आपको इतना कन्फर्म है कि आपकी बकरी जो है जैसे ही बीमार होगी आप उसका इलाज कर लेंगे। क्योंकि हम लोगों को इतने दिन हो गया काम करते हुए, अब डॉक्टर नहीं बुलाना पड़ता, कभी भी नहीं बुलाना पड़ता, अपना इलाज स्वयं कर लेते हैं। तो इतना कॉन्फिडेंस है कि आप लोग यदि हमसे जुड़ेंगे तो आप खुद अपना इलाज कर लेंगे। तो ग्रुप वगैरह में जुड़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे पड़े हुए हैं, जाके आप लोग जुड़ सकते हैं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। Bye bye, have good day, thank you.